conflict हम सभी इंडिविजुअल्स की, ह्यूमन बींग्स की जो Perception, एटीट्यूड, लाइक्स, डिसलाइक्स या जो पर्सनैलिटी होती है वो क्या होती है, डिफरेंट होती है। तो ज़रूरी नहीं है कि जो चीज़ आपको पसंद हो वही चीज़ सामने वाले को भी पसंद हो। आपको मार्केटिंग सब्जेक्ट के लिए फिलिप कोटलर की बुक पढ़ना पसंद है तो सामने वाले को ज़रूरी नहीं है कि फिलिप कोटलर ही पसंद हो, वो हो सकता है वो किसी दूसरे ऑथर की बुक को पढ़कर उसको अच्छे से नॉलेज मिलती है, अच्छा समझ में आता है। क्लियर। तो जब भी कोई ऐसी सिचुएशन जहाँ पर दो या दो से अधिक लोग इन्वॉल्व होते हैं और उनके बीच में डिसएग्रीमेंट होता है, यानी कि एक अगर उस चीज़ के लिए एग्री कर रहा होगा तो सामने वाला पर्सन उस चीज़ के लिए डिसएग्री कर रहा होगा और इसके वजह से उनके बीच में क्या होता है कि आर्ग्यूमेंट होता है, तो उस सिचुएशन को conflict कहा जाता है। conflict मतलब होता है असहमत होना, यानी कि भिन्न होना, एक दूसरे से अपोज होना। आपने एग्री किया है किसी सिचुएशन के लिए तो सामने वाला डिसएग्री करेगा। फैमिली में हुआ, फैमिली में बोला गया कि चलो पिकनिक के लिए चलते हैं दिल्ली, लेकिन वहाँ पे क्या हुआ कि कुछ फैमिली मेंबर्स ने बोला कि नहीं दिल्ली नहीं मुंबई चलते हैं, और कुछ ने कहा दिल्ली चलते हैं। तो ये क्या हो गया, ये conflict की सिचुएशन हो जाती है, यानी कि आप यहाँ पर असहमत हो रहे हो किसी सिचुएशन को लेके, भिन्न हो रहे हो एक दूसरे से किसी सिचुएशन को लेकर। ये हुआ कि घर में एक टीवी है और यहाँ पर डिसाइड किया गया कि चलो आज कॉमेडी मूवी देखी जाती है, तो वहाँ पर हो सकता है कि कुछ लोग बोलेंगे नहीं कॉमेडी नहीं हॉरर मूवी देखा जाए, तो ये सिचुएशन क्या होगी, conflict की सिचुएशन हो गई। तो conflict क्या हो गया, conflict is a serious disagreement and argument between two or more parties about something important, यानी कि कोई ऐसी इंपॉर्टेंट चीज जिसको लेकर दो या दो पार्टीज के बीच में डिसएग्रीमेंट होता है, फिर उनके बीच में आर्ग्यूमेंट होता है, तो वो सिचुएशन conflict कहलाती है। जैसे ऑर्गेनाइजेशन के ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है नॉर्मली कि वहाँ पर टाइमिंग को लेके, इंसेंटिव को लेके, वेजेस को लेके, या फिर वहाँ पर जो फैसिलिटीज़ होती हैं उनको लेकर कई बार एम्प्लॉय और मैनेजमेंट के बीच में डिसएग्रीमेंट हो जाता है, या फिर उनके बीच में जो है आर्ग्यूमेंट होता है, या फिर एम्प्लॉय एम्प्लॉय के बीच में आर्ग्यूमेंट हो जाता है, डिसएग्रीमेंट हो जाता है, तो वो सिचुएशन क्या कहलाती है, conflict कहलाती है। अब सपोज कि जो मैनेजमेंट है वो विंटर सीजन में टाइमिंग को 10 से 5 करना चाहती है, लेकिन एम्प्लॉयज़ जो हैं वो चाहते हैं कि नहीं टाइम चेंज ना हो, 9 से 4 ही रहे, तो ये क्या हो गई, ये सिचुएशन conflict की हो गई। क्लियर, एम्प्लॉय कुछ और चाह रहे हैं और मैनेजमेंट कुछ और चाह रहा है, तो conflict की सिचुएशन हो गई। और ये जो conflict की सिचुएशन है ये अगर ऑर्गेनाइजेशन में रहेगी तो वहाँ पर क्या होगा, इससे जो कोहेशन की चीज़ होती है, यानी कि जो रिलेटेडनेस की फीलिंग होती है वो टूटने लगती है। होता नहीं है कि अब जो है एम्प्लॉयज़ के मन में क्या होगा कि मैनेजमेंट को लेकर अपोजिशन की भावना आने लगी कि मैनेजमेंट जो है एम्प्लॉय पर ध्यान नहीं देता है, तो फिर जो एम्प्लॉय हैं वो कहीं ना कहीं उनकी परफॉर्मेंस पुअर होने लगेगी, या फिर हो सकता है कि एम्प्लॉय जो है वो जॉब छोड़ के कहीं दूसरी जगह स्विच कर जाए। तो लैक ऑफ कोहेशन हो जाता है, लैक ऑफ कोलेबोरेशन हो जाता है एट वर्क प्लेस अगर वहाँ पर conflict है एम्प्लॉयज़ एम्प्लॉयज़ के बीच में या फिर एम्प्लॉयज़ और मैनेजमेंट के बीच में अगर conflict है तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर lack of cohesion, lack of collaboration होगा और वहाँ पे जो परफॉर्मेंस है वो डिक्रीज होने लगेगी, चाहे वो इंडिविजुअल लेवल पे बात करें किसी एम्प्लॉय की या फिर ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की बात करें। तो जो conflict है ना वो इंट्रापर्सनल और इंटरपर्सनल होता है। इंटरपर्सनल यानी कि इंडिविजुअल के अंदर ही conflict चल रहा होगा, जो इंडिविजुअल है अपने आप से लड़ रहा होता है। वहीं पे इंटरपर्सनल, इंटरपर्सनल में क्या होता है कि इंटरपर्सनल में एक इंडिविजुअल दूसरे इंडिविजुअल के बीच में conflict होता है, तो वो इंटरपर्सनल और इंटरपर्सनल होता है। तो जो conflict की सिचुएशन होती है उसको रिजॉल्व करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर conflict को रिजॉल्व नहीं किया गया तो जो जो इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस है वो तो पुअर पुअर होगी, और साथ ही साथ जो ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस है वो भी क्या हो जाएगी, वो डिक्रीज होगी, और जो कोलेबोरेशन होता है वर्क प्लेस में वो डिक्रीज होने लगेगा। तो जो conflict है वो चार बेसिक इशूज़ इन्वॉल्व होते हैं जिसकी वजह से conflict उठता है। क्लियर। तो सबसे पहला जो हमने बताया था Perception, क्या होता है कि किसी चीज़ को देखने का नज़रिया डिफरेंट होता है पर्सन का। तो फैक्ट्स यानी कि किसी भी प्रॉब्लम को लेके डिफरेंट ओपिनियन होना, डिफरेंट Definition होना प्रॉब्लम का, ये जो है इशू होता है जिसकी वजह से conflict आता है। अब सपोज कि ऑर्गेनाइजेशन में कोई प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए एक पर्सन है वो, वो जो है अपना सजेशन देता है कि हमें दो नए एम्प्लॉयज़ चाहिए। वहीं पे दूसरा पर्सन कहता है, वो सजेशन देता है कि नहीं हमें एम्प्लॉयज़ नहीं बल्कि हमें फाइनेंस को बढ़ाने की ज़रूरत है। तो क्या हो गया, प्रॉब्लम को देखने का अपना अपना नज़रिया है, उसके अकॉर्डिंग सोल्यूशन आ रहा है, उसकी वजह से यहाँ पे क्या हो गया कि conflict हो जाता है। दूसरा जो इशू है that is goals, यानी कि अलग-अलग डिपार्टमेंट के क्या होते हैं, अपने अपने गोल्स होते हैं। मैनेजमेंट का अपना गोल्स है, एम्प्लॉय का अपना गोल्स है, अलग-अलग डिपार्टमेंट का अपना गोल्स है। तो इसकी वजह से भी क्या होता है कि conflict के सिचुएशंस अराइज होते हैं। तीसरा जो इशू है conflict का that is method, यानी कि जब आपका जो प्रोसीजर है, आपकी जो स्ट्रेटजीज हैं गोल को अचीव करने के लिए, जब उनमें डिफरेंसेस होते हैं तो आपके बीच में conflict हो सकता है। यानी कि गोल क्या है, सेम है, सेम गोल को दो पर्सन अचीव करना चाह रहे हैं, लेकिन दोनों के जो प्रोसीजर, दोनों के जो स्ट्रेटजीज है वो डिफरेंट हैं, तो उस केस में क्या होता है कि वहाँ पे conflict हो सकता है, क्योंकि दोनों का प्रोसीजर अलग है, दोनों का स्ट्रेटजी अलग है, तो conflict यानी कि डिसएग्रीमेंट होना वहाँ पर लाजमी है, भिन्न होना वहाँ पर हो सकता है, असहमत हो सकते हैं एक दूसरे से। वहीं पर फोर्थ इशू है conflict का, that is differences in values, ethical standard, justice. तो जब आपके वैल्यूज, आपके एथिकल स्टैंडर्ड्स में डिफरेंस होते हैं तो उसकी वजह से भी conflict आता है। हो सकता है आपको नॉनवेज खाना पसंद है और सामने वाले आपके फ्रेंड को नॉनवेज खाना पसंद नहीं है, तो अब इसको लेकर जो है कहीं ना कहीं आपके बीच में conflict हो सकता है। क्यों? क्योंकि आपके वैल्यूज अलग हैं और उसके वैल्यूज अलग हैं। अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे स्टेजेस ऑफ conflict. तो conflict के पांच स्टेजेस होते हैं, तो अलग-अलग बुक में आपको अलग-अलग स्टेजेस देखने को मिलेंगे, लेकिन नॉर्मली यही पांच स्टेजेस वहाँ पर होते हैं। कौन से हैं? Latent, perceived, felt, manifest and conflict aftermath. तो सबसे पहले हम देखेंगे Latent conflict क्या होता है। तो Latent का मतलब होता है something exist but not yet very noticeable, यानी कि कोई ऐसी चीज़ जो एग्जिस्ट तो कर रही है लेकिन अभी उसको नोटिस नहीं किया जा सकता है। तो ऐसे ही conflict में क्या होता है कि conflict तो हो गई है, अराइज हो चुकी है, लेकिन अभी जो पार्टीज इन्वॉल्व हैं उनको नहीं पता है कि हाँ conflict वहाँ पर है या नहीं है। Participants in conflict not yet aware of conflict, यानी कि जो भी conflict के पार्टिसिपेंट हैं जिनके बीच में conflict होने वाला है उनको conflict के बारे में अभी पता नहीं है, तो उस स्टेज को Latent conflict कहते हैं। The situation where there are differences of view point and things but these are not great enough to upset the existing is set. अब सपोज करें कि जो मैनेजमेंट है, जो मैनेजमेंट है वो नॉर्मली हर साल जो है दस परसेंट का इंक्रीमेंट अपने एम्प्लॉयज़ को देती थी, लेकिन आने वाले नेक्स्ट ईयर में यानी कि सपोज कि टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उनके दिमाग में ये चल रहा है कि हम जो है नेक्स्ट ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में दस परसेंट की बजाय फाइव परसेंट का ही इंक्रीमेंट हम जो है एम्प्लॉयज़ को देंगे। तो अब क्या है, एम्प्लॉय तो ये एक्सपेक्ट करके बैठे हैं कि दस परसेंट का इंक्रीमेंट मिलेगा, लेकिन जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं जो डिसीजन लेने वाले हैं कि इंक्रीमेंट कितना परसेंट देना है नेक्स्ट ईयर, उन्होंने ये सोच रखा है कि जो है नेक्स्ट ईयर खाली फाइव परसेंट का ही इंक्रीमेंट दिया जाएगा। तो यानी कि conflict कहीं ना कहीं अराइज होने वाला है, लेकिन अभी इसके बारे में किसी को अवेयरनेस नहीं है, पता नहीं है। क्लियर। वहीं पे जो नेक्स्ट स्टेज है that is perceived conflict. देखिए परसीव्ड का मतलब होता है टू नोटिस और to realise something, become aware और कॉन्शियस। तो यानी कि अब क्या है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने डिसीजन ले लिया है मीटिंग में कि नेक्स्ट ईयर जो है सिर्फ फाइव परसेंट का ही इंक्रीमेंट दिया जाएगा। तो अब जो है यहाँ पर conflict हो गया एम्प्लॉयज़ के बीच में, कि एम्प्लॉयज़ और मैनेजमेंट के बीच में, कि एम्प्लॉयज़ को ये एक्सपेक्ट करके बैठा था कि दस परसेंट का मिलेगा और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने नोटिस जारी कर दिया कि पाँच परसेंट का इंक्रीमेंट मिलेगा। तो यहाँ पर क्या हो गया, डिसएग्रीमेंट हो गया है, यानी कि conflict अराइज हो चुकी है। और ये conflict जो है इसके बारे में पार्टिसिपेंट को अवेयरनेस हो चुकी है कि यहाँ पर conflict है, यहाँ पर डिसएग्रीमेंट है। एम्प्लॉयज़ कह रहे थे दस परसेंट होगा, एक्सपेक्ट करके बैठे थे, और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने क्या कर दिया, मैनेजमेंट क्या कर दिया, पाँच परसेंट का इंक्रीमेंट दिया जाएगा। तो ये स्टेज क्या कहलाती है, perceived conflict, जहाँ पर आपको conflict के बारे में पता चलता है, यानी कि असहमति के बारे में पता चलता है। आपने दस परसेंट एक्सपेक्ट किया था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने फाइव परसेंट कर दिया, तो यहाँ पर आपको पता चल गया कि हाँ यहाँ पर conflict अराइज हो चुका है। क्लियर। अब वहीं पर जो नेक्स्ट स्टेज है that is felt conflict. Felt conflict में क्या होता है कि आप इमोशनली इन्वॉल्व हो जाते हो उस conflict सिचुएशन में, यानी कि पाँच परसेंट जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने इंक्रीज कर दिया, आपने एक्सपेक्ट किया था दस परसेंट से, अब आपने जो है दस परसेंट इंक्रीमेंट के अकॉर्डिंग जो है अपना फ्यूचर प्लान किया था कि आप इन्वेस्टमेंट करोगे, आप टूर प्लान करोगे, या फिर फर्दर कोई दूसरा आपने जो है वहाँ पर कुछ प्लान किया था उस इंक्रीमेंट को लेकर। अब वो इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा क्योंकि दस परसेंट के बजाय पाँच परसेंट का इंक्रीमेंट मिलेगा। तो उसकी वजह से क्या होता है, आपके अंदर स्ट्रेस आने लगता है, आप जो है टेंशन में हो जाते हो, एंग्जाइटी होती है, फ्रस्ट्रेशन होने लगता है आपको कि दस परसेंट मिला होता है, पाँच ही परसेंट मिलने वाला है। तो जब ये सिचुएशन आ जाती है कि आप परेशान हो जाते हो, आप एंग्जाइटी में आ जाते हो, आप फ्रस्ट्रेट होने लगते हो, तो वो सिचुएशन क्या कहलाती है, felt conflict कहलाती है। यानी कि conflict की वजह से आपके अंदर स्ट्रेस हो रहा है, आपके अंदर एंग्जाइटी आ रही है, आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन आ रहा है, तो वो स्टेज क्या होता है, felt conflict कहलाता है। यानी कि अब आप जो है उस conflict में इमोशनली इन्वॉल्व हो गए हो। आपने देखा होगा अक्सर कि कई बार ऐसे डिसीजंस आते हैं ऑर्गेनाइजेशन में कि वहाँ पर क्या होता है कि कुछ लोगों को उस डिसीजन से बहुत ज़्यादा फर्क पड़ जाता है और कुछ लोगों को उस डिसीजन से कुछ नहीं फर्क पड़ता है। तो जिनको बहुत ज़्यादा फर्क पड़ जाता है, जो परेशान होने लगते हैं, एंग्जाइटी में आ जाते हैं, फ्रस्ट्रेट होने लगते हैं, उसी को felt conflict स्टेज कहा जाता है। वहीं पे जो नेक्स्ट स्टेज है that is manifest conflict, यानी कि अब आप इमोशनली इन्वॉल्व हो गए, आप परेशान हो गए, आप जो है स्ट्रेस में आ गए, आप फ्रस्ट्रेट होने लग गए, तो उसके बाद अब क्या होगा कि आपका behaviour चेंज हो जाएगा, आपका behaviour चेंज हो जाएगा। तो मैनिफेस्ट का मतलब होता है टू शो समथिंग और टू बी शोन क्लियरली, यानी कि यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर आपका जो conflict है सामने आपके behaviour से पता चल जाता है। आपको पता चल गया कि पाँच ही परसेंट इंक्रीमेंट होगा, आप जो है परफॉर्म करना बंद कर देते हो, आप सेल्स लाना बंद कर दोगे।
तो Manifest Conflict, यानी कि यहाँ पर आपके behaviour से conflict का पता चल जाता है। Conflict is open and can be observed. यहाँ पर क्या होता है कि conflict ओपन होता है, यहाँ पर मैनेजमेंट को साफ साफ दिखेगा कि एम्प्लॉय जो है उनके इस नोटिस के, इस डिसीजन के अगेंस्ट खड़े हैं और वो हो सकता है कि धरना प्रदर्शन दें। तो यहाँ पर aggression, destroy, damage, obstruct, withdrawal, ये सारे एक्शन जो है एम्प्लॉयज़ के देखने को मिल जाते हैं। तो यहीं पे Manifest Conflict में ही conflict रेजोल्यूशन के जो मैकेनिज्म होते हैं उसको अप्लाई करना बहुत ज़रूरी होता है। यानी कि अगर आपने conflict रेजोल्यूशन नहीं किया तो जो है ये इशू बढ़ जाएगा और इसकी वजह से ऑर्गेनाइजेशन का और एम्प्लॉय का, का अच्छा खासा लॉस हो सकता है, यानी कि जो भी पार्टीज इन्वॉल्व होंगी उनका लॉस होगा। वहीं पे जो नेक्स्ट स्टेज है that is conflict aftermath. Aftermath का मतलब होता है इस situation that is the result of an important और अनप्लीजेंट इवेंट। यानी कि क्या हुआ कि वहाँ पर एम्प्लॉयज़ और मैनेजमेंट के बीच में conflict हुआ, एम्प्लॉयज़ ने धर-, धरना प्रदर्शन किया। अब धरना प्रदर्शन के बाद जब उनके वहाँ पर रेजोल्यूशन किया गया, यानी कि जो conflict रेजोल्यूशन मैकेनिज्म है उसका यूज़ करके जब वहाँ पर दोनों को बैठा कर बातचीत कराएगी तो उसके बाद क्या रिजल्ट निकल के आया, वही चीज़ conflict aftermath कहलाता है। यानी कि आउटकम ऑफ conflict, यानी कि रेजोल्यूशन हुआ है या फिर डिजोल्यूशन हुआ है, conflict की वजह से क्या हुआ, यानी कि conflict खत्म हुआ या फिर conflict की वजह से ऑर्गेनाइजेशन बंद हो गई या फिर एम्प्लॉय छोड़ के चला जाता है। तो ये स्टेज क्या कहलाता है, conflict aftermath. यानी कि सबसे पहले क्या हुआ, Latent, यानी कि conflict अराइज होती है लेकिन नोटिसेबल नहीं होता, किसी को प-, उस conflict के बारे में पता नहीं होता है। दूसरा होता है perceived conflict, जहां पर conflict के बारे में दोनों पार्टीज को पता चल जाता है कि हाँ यहाँ पर conflict आ चुका है। तीसरा है felt conflict, जहां पर उस conflict में पार्टीज इमोशनली इन्वॉल्व हो जाते हैं और उसकी वजह से उनको स्ट्रेस एंड एंग्जाइटी या फिर फ्रस्ट्रेशन होने लगता है। ठीक है, वहीं पे ते-, जो नेक्स्ट है फोर्थ Manifest Conflict. मैनिफेस्ट में क्या होता है कि उस conflict का जो असर है उनके behaviour में शो होने लगता है, यानी कि वो एग्रेशन में आ जाएंगे, वो नुकसान करना स्टार्ट कर देंगे, वो धरना प्रदर्शन देना स्टार्ट कर देंगे, इस तरीके का behaviour उनके behaviour शो होने लगता है उस Manifest Conflict में। वहीं पे नेक्स्ट होता है conflict aftermath, यानी कि conflict के बाद क्या होता है, आउटकम क्या हुआ conflict का, रिजॉल्व हुआ वो conflict या फिर डिसॉल्व हो गया, यानी कि वो कंपनी वो ऑर्गेनाइजेशन ही खत्म हो गई है। क्लियर, तो ये Stages of Conflict कहलाता है। अब हम बात कर लें कि कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर फीचर्स ऑफ conflict के। तो देखिए सबसे पहली चीज़ यूनिवर्सल है, यानी कि ऐसा नहीं आप कह सकते हैं कि conflict कहीं होगा ही नहीं, हर जगह conflict होगा। आप किसी चीज़ के लिए एग्री कर रहे होगे तो सामने वाला उस चीज़ के लिए डिसएग्री कर रहा होगा, तो ये यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है पहला। दूसरा है conflict arises because of incompatibility like goal, interest, method और एनी अदर। तो जैसा कि हमने पहले डिस्कस कर लिया था कि जो, अ, जब आपके गोल में, आपके इंटरेस्ट में, आपके मेथड में इनकॉम्पेटिबिलिटी होती है या फिर आपका गोल, आपका मेथड, आपका जो इंटरेस्ट है वो सामने वाले से डिफर करता है, तो उस केस में conflict होना।
तय है। Occurs when an individual is not able to choose among the available course of action. देखिए conflict क्या होता है कि अब सपोज कि आपको पता है कि आपको एक कार परचेज करनी है, लेकिन आप ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि आपको मारुति की कार लेनी है, आपको टाटा की कार लेनी है या फिर आपको किसी दूसरे ब्रांड की कार लेनी है। तो इस केस में भी क्या होता है कि आप फ्रस्ट्रेट होने लगते हो, आप स्ट्रेस में आ जाते हो, आप एंग्जाइटी में आ जाते हो। तो ये सिचुएशन भी क्या है, conflict की सिचुएशन कहलाती है। क्लियर। तो जब डिफरेंट कोर्स ऑफ एक्शन वहाँ पर जो है डिफरेंट कोर्स ऑफ एक्शन वहाँ पर अवेलेबल होते हैं और आप जो है करेक्ट कोर्स ऑफ एक्शन को चूज नहीं कर पाते हो, तो वो सिचुएशन भी क्या है, conflict की सिचुएशन कहलाती है। It is temporary and intermittent process, यानी कि ये कॉन्टिन्यूअस नहीं होता है, टेम्पोररी होता है और कुछ समय के लिए जो है conflict रहता है, उसके बाद conflict या तो रिजॉल्व हो जाएगा तो डिसॉल्व हो जाएगा। क्लियर। वहीं पे कॉन्शियस एक्टिविटी है, deliberate attempt to resist the will of other. तो ये conflict क्या है, एक तरीके का कॉन्शियस एक्टिविटी है ना, जहाँ पे आप खुद इन्वॉल्व होते हो, सोच समझ के डिसीजंस लेते हो, तो इसलिए क्या कहा गया है इसको, कॉन्शियस एक्टिविटी कहा गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं किसके, conflict के। तो होप आपको क्लियर होगा कि conflict क्या है। Wish you all the best, keep watching.